और हम लोग का उद्देश्य ही यही है कि हम अन्याय, अत्याचार और भ्रष्टाचार का विरोध करते हैं। जैसे मेरे जैसे सिरफिरों को बोलने तक पे मनाही हो ही गई है, अब तो मुकदमा, जेल और यही सब रह गया है। किसी भी व्यक्ति के लिए जो थोड़ी सी भी सही बात कह दे, जो उनको खटक जाए उस पर मतलब एक तो है कि करेला और नीम चढ़ा वाली स्थिति है, स्थिति जो है सो है ही है, आपको बोलना मना है। मैं कल वाराणसी के रेलवे स्टेशन पर उतरा और उतरने के बाद जब हम लोग एग्जिट कर रहे थे, मुझे लगा कि किसी न किसी दिन यही एक भारी भगदड़ हो जाएगी। इतना सकड़ा रास्ता, आप बनारस की खूबसूरती की बात कर रहे हैं, जहां आदमी उतर रहा है उतना इतना सकड़ा रास्ता है।
इस वक्त हमारे साथ बातचीत के लिए जन अधिकार पार्टी के संस्थापक अमिताभ ठाकुर सर हैं। सर, आज आप काशी आए हुए हैं, किन मुद्दों पर बातचीत हो रही है?
देखिए, हम लोग का मुख्य उद्देश्य यह है कि Bharatiya Janata Party जो दावे करती है कि स्वयं प्रधानमंत्री जी के जो निर्वाचन क्षेत्र है उसमें अभूतपूर्व विकास हो रहा है, अमृतकाल चल रहा है, इन दावों और इनकी हकीकत के बीच का जो दूर का फासला है, दूर दूर का फासला है, जो हमारे साथी बता रहे हैं, हमारी पार्टी से भी, जनता के लोगों से भी बात होती है, उनसे मालूम हो रहा है। विकास की वही स्थिति, पुलिसिंग की वही स्थिति, अन्य क्षेत्रों की वही स्थिति। हमारी जानकारी के अनुसार भ्रष्टाचार चरम पे, ठेकेदार नेता गठ अफसर गठजोड़ चरम पे। इस इलाके में तो खैर मैं कहूँगा कि माफियागिरी भी चरम पे, क्योंकि यहाँ के ज़्यादातर माफिया जो हैं वह गुड बुक्स में हैं, जो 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 पार्टी इन पावर के जो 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 टॉप लीडरान हैं उनके साथ। तो इन स्थितियों में जो यहाँ की हकीकत है उसको लोगों के सामने तक लाना, ये हमारी पार्टी का एक प्रमुख उद्देश्य है, ताकि हम लोगों को यह बता सकें कि पार्टी क्या दावे कर रही है, कितनी लंबे लंबे दावे कर रही है और ज़मीन की हकीकत क्या है। इसी संदर्भ में आज़ाद अधिकार सेना पार्टी यहाँ पर उन तथ्यों को लोगों के सामने लाने का अपना अभियान और अपना प्रयास कर रही है, जो आगे भी हमारा प्रयास चलेगा और हम लोगों के सामने तक हर उस तथ्य को ले जाना चाहेंगे जिससे यहाँ की सच्चाई सामने आ सके।
लगातार आप प्रशासनिक भ्रष्टाचार पर नज़र लगाए रहते हैं और उस पर तमाम तरह की जो भी गतिविधियां होती है उस पर प्रतिक्रियाएं भी देते रहते हैं।
देखिए, हमारा प्रयास है, चूँकि प्रशासन एक प्रमुख तंत्र है जिसके माध्यम से लोगों की सेवा हो सकती है या नहीं हो सकती है, लोगों के साथ अच्छा और बुरा हो सकता है, तो प्रशासन कोई उस वस्तु स्थिति को लोगों के सामने तक लाना हम अपना दायित्व समझते हैं। हमारी पार्टी का उद्देश्य आज़ाद अधिकार सेना, जो हमारे साथी आप यहाँ हैं, हमारा हम लोग का उद्देश्य ही यही है कि हम अन्याय, अत्याचार और भ्रष्टाचार का विरोध कर सकें। उसी के लिए हमारे पास कोई धन नहीं है, हम हम किसी कास्ट रिलीजन पे नहीं लड़ रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ इस बुनियाद पर लड़ रहे हैं कि अन्याय, अत्याचार, भ्रष्टाचार का विरोध हो। हमारे सभी साथी उसी उसी उद्देश्य से अनुप्राणित हैं और भविष्य में भी हम उसी दिशा में काम करेंगे।
सर, बीस देशों के समूह की अध्यक्षता प्रधानमंत्री Narendra Modi को दी गई है और आज उन्हीं के संसदीय क्षेत्र में आप बैठे हुए हैं। कहीं ना कहीं बनारस को खूबसूरत बनाने के प्रयास भी लगे हुए हैं और कहीं घाट पे भी आप हैं तो टेंट सिटी जैसा नज़ारा। आप विकास की बातें भी कर रहे थे कि विकास नहीं हुआ है किसी तरीके का। क्या बीस देश का समूह अब बनारस में आ रहा है और देश में पूरी जगह भ्रमण कर रहा है, बाहर बाहर के लोग आकर बनारस की खूबसूरती को देख रहे हैं?
देखिए, मैं एक बात कहूँगा, मैं कल वाराणसी के रेलवे स्टेशन पर उतरा और उतरने के बाद जब हम लोग एग्ज़िट कर रहे थे, मुझे लगा कि किसी न किसी दिन यहीं एक भारी भगदड़ हो जाएगी। इतना सकड़ा रास्ता, आप बनारस की खूबसूरती की बात कर रहे हैं, जहां आदमी उतर रहा है उतना इतना सकड़ा रास्ता है और और लोग आ रहे हैं, लोग लोग खींचे, क्योंकि आपके पास प्रचार तंत्र है, आप लोगों को खींच के ला रहे हैं और दे के आ रहे हैं उतना सकड़ा रास्ता। आप आप क्या रेलवे स्टेशन से निकलने की जहाँ की ये स्थिति है कि रेलवे स्टेशन से निकलते समय भगदड़ की स्थिति हो? आप बाहर जाइए, पूरी भगदड़, जो रोड है सामने पूरा वहाँ का नज़ारा अजीबो गरीब, कहीं कहीं गाड़ियाँ यहाँ फेंकी हैं, कहीं वहाँ है, बिल्कुल ही सब जानते हैं कि जाम से वाराणसी कितना त्रस्त है। आप घाटों की स्थिति देख लीजिए, अरबों नहीं खरबों रुपए वाराणसी में आए हैं। आप आप चंद छोटी छोटी चीज़ों को दिखा के, प्रश्न यह है कि आपने कितने रुपए दिए। मुझे ही अगर 10 लाख रुपए में कोई कार्यक्रम करना हो और मैं उसको 50 करोड़ में करूं और कहूं कि कितना अच्छा कार्यक्रम है, तो वह दावा तो गलत होगा ना। अगर आपने 10 लाख में वो 10 लाख का काम किया हो तो तब समझ में आता। आप आप अरबों की जगह खरबों लगा रहे हैं और काम आपका करोड़ों का है।
लगातार सर 9 साल बेमिसाल की कार्यक्रम भी लगातार Bharatiya Janata Party की तरफ से की जा रही है और टिफिन की बैठक भी की जा रही है। नई रणनीति तैयार हुई है 2024 के लिए।
देखिए, Bharatiya Janata Party एक अत्यंत सफल पार्टी है, मुझे इसमें गुरे कहने में गुरेज नहीं है और मेरे कहने न कहने से अंतर नहीं पड़ता है, लेकिन सफलता किसके कॉस्ट पे, लोगों को ये जानने का हक है, लोगों को ये अधिकार है कि जाने की हकीकत क्या है। अब आप पॉलिटिकली सफल हैं, आप लोगों का आप वोट खींच रहे हैं, वोट खींचना एक चीज़ है, वोट बहुत लोगों ने खींचा, बहुत लोगों ने अपनी ओर लोगों को अट्रैक्ट कर लिया, लेकिन आपने लोगों को दिया क्या, हकीकत में क्या था, उस हकीकत से भी लोगों को रूबरू होना जरूरी है। और हमारा वही प्रयास है कि लोगों तक उस हकीकत को जो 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 25% या 20% दिख रहा है उसकी जगह उस 80% को दिखावें जो नहीं दिख रहा है।
लेकिन सर लगातार दावे ये भी की जा रही हैं कि जब डबल इंजन की सरकार थी तब भी विकास था और अब ट्रिपल इंजन की सरकार हो गई है तो अब और विकास होने जा रहा है, तेजी से होगा, विकास की जो गंगा है वो बहती जाएगी।
जाहिर सी बात है कि आपके पास सब कुछ है, आप जो कहें वो सब सही। अब तो जैसे मेरे जैसे सिरफिरों को बोलने तक पे मनाही हो ही गई है, अब तो मुकदमा, जेल और यही सब रह गया है। किसी भी व्यक्ति के लिए जो थोड़ी सी भी सही बात कह दे, जो उनको खटक जाए उस पर मतलब एक तो है कि करेला और नीम चढ़ा वाली स्थिति है, स्थिति जो है सो है ही है, आपको बोलना मना है, बोलने का मतलब जेल है, बोलने का मतलब आप आप गुंडा हैं, गैंगस्टर हैं, तो फला हैं तो फला हैं, तो यह स्थितियां हैं। आप, आप आपको अच्छा लग रहा है, लेकिन क्या आम नागरिक वास्तव में अच्छा महसूस कर रहा है? वोट भले आपको दे रहा है, अच्छा महसूस कर रहा है कि नहीं कर रहा है, वह एक अलग प्रश्न है जिससे हम लोग ताल्लुक़ रखते हैं।
सर, आपकी पार्टी अब आगे क्या करने वाली है? आगे की कुछ रणनीति ऐसी जो आगे कुछ ऐसा कार्य हो जो विकास की अगर बात कर रहे हैं आप, तो विकास को लेकर कोई ऐसी कार्य हो?
देखिए, अभी हमारी पार्टी उस स्थिति में नहीं है जो स्वयं से लोगों के प्रति विकास करे। हाँ, हम एक वॉचडॉग जरूर हैं और उस रूप में जो विकास के दावे हैं, उन विकास के दावों को हकीकत उसका क्या है उसको लोगों के सामने तक ला पाएँ, यह कार्य हम बखूबी करना चाहते हैं। कुछ हद तक जो हमारी जो सीमाएं और औकात हमारी है, हम Bharatiya Janata Party की तरफ कुछ भी नहीं कह देते हैं कि हमने चांद को यहाँ ले आया है। जितनी सीमित हमारी औकात है, संसाधन है, उसमें हम निश्चित रूप से इन हकीकतों को लोगों के सामने तक लाने का प्रयास करेंगे।
सर, एक अंतिम सवाल रहेगा, जी ट्वेंटी को कैसे देखते हैं आप?
देखिए, जी ट्वेंटी एक अंतर्राष्ट्रीय फोरम है, हिंदुस्तान को इस बार अवसर मिला है। हम लोग चाहेंगे कि देखिए, जी ट्वेंटी हिंदुस्तान को अवसर मिला है, एक रूटीन अफेयर है, वह एक अलग बात है।
आपको सर खुशियां हैं इस पे?
लेकिन यह कहना कि वो हमने पा लिया, जैसे कोई रूटीन में अगर दस लोग हैं, दस में आज आप अध्यक्षता करेंगे, कल वो करेंगे, परसों तो वो करेंगे, आप उस चीज़ को कहें कि मेरे कारण वो हो गया है, उस पर हमें आपत्ति है। जी ट्वेंटी में तो सबको अध्यक्षता मिलनी थी, आपको भी मिली, आपको आज मिली। आप उसको प्रेजेंट कैसे कर रहे हैं कि मेरे व्यक्तित्व, मेरे अत्यंत आकर्षक व्यक्तित्व पे मुझे मिल गया, कोई out of the turn favour थोड़ा ही है, ये तो रूटीन प्रक्रिया है।
जी बहुत बहुत धन्यवाद। अमिताभ ठाकुर जी को सुन रहे थे आप सब। तो कहीं ना कहीं विकास की बातें हो रही थी, विकास नहीं है ऐसा इनका कहना है, लेकिन जिस तरह से Bharatiya Janata Party का लगातार ये कहना है कि ट्रिपल इंजन की सरकार है और अब विकास की जो रफ्तार है वो बढ़ती नजर आ रही है। देखना ये दिलचस्प होगा कि 2024 के लिए किस तरीके की रणनीति तैयार होने वाली है, क्या विकास मुद्दा बनकर आएगा 2024 के चुनाव में। वाराणसी दीपक चौबे, ब्यूरो रिपोर्ट।